Hello guys, good afternoon. सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार और मैं एपीएस आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल लैब पर। आज हम लोग करने जा रहे हैं केमिस्ट्री के उन क्वेश्चंस का रिवीजन जो एवरीडे लाइफ में और इंडस्ट्रियल लाइफ में बहुत यूज़ होते हैं और बार बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये सेशन आज लोग आज आप लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट है और मेरी तरफ से आप सभी लोगों को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक बधाइयाँ और शुभकामनाएँ और thank you for the wishes. चलिए शुरू करते हैं हम लोग। सो, आज की जो क्लास है वो केमिस्ट्री के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री और अप्लाइड केमिस्ट्री होती है उससे रिलेटेड हैं और यहीं से एसएससी सवाल पूछता है और बार बार पूछे जाते हैं यहाँ से क्वेश्चन। तो हम लोगों को वो क्वेश्चंस रिवाइज करने पड़ेंगे और देखने पड़ेंगे कि क्या क्वेश्चंस वो हैं और किस तरीके से क्वेश्चन वो पूछे जाते हैं। ठीक है बच्चा, चलिए। तो अभी आपका जो क्लास चल रही थी अभी टू थर्टी पे चल रही थी जीएस वाली क्लास। अभी मेरी क्लास जो है वो टू थर्टी पर नहीं चलेगी। अब ये क्लास टू थर्टी पर नहीं चलेगी क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कि रेगुलर क्लास चाहिए आप लोगों को, लूसेंट की जो सीरीज़ है वो रेगुलर चाहिए। तो अभी जो टाइम स्लॉट के अकॉर्डिंग ये क्लास है जो लूसेंट की सीरीज़ हम कंटिन्यू कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने बात की थी कि पाँच हज़ार क्वेश्चन करेंगे हर सब्जेक्ट के, हज़ार हज़ार लगभग। अभी साइंस वो खत्म हो गया था, ज्योग्राफी आपकी चल रही है, कुछ टॉपिक उसमें बचे हुए हैं इंडियन ज्योग्राफी के, वो हम मंडे से ख़त्म करेंगे उसको, और इसके बाद पॉलिटी या हिस्ट्री में से कोई एक सब्जेक्ट शुरू किया जाएगा आप लोगों की डिमांड पर। तो ये टाइमिंग रहेगी साढ़े पाँच डेली रहेगी लूसेंट की सीरीज़। और जो रेलवे में चलती है आपकी क्लास साढ़े छः बजे, इसमें भी नए नए टॉपिक्स होते हैं, अच्छी क्लास ये भी चलती है और ये साढ़े छः की साढ़े छः चलेगी। लेकिन ये जो पैट वाली क्लास है यूपी ट्रिपल एस सी पैट, जिसमें पाँच बजे जीएस चलती थी, ये क्लास पाँच बजे ना चलकर अब क्लास चलेगी चार बजे चलेगी। तो ये आपकी टाइमिंग्स हो गई डेली की। सैटरडे को थोड़ी टाइमिंग्स चेंज रहेंगी, सैटरडे को आपका इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स या इंपॉर्टेंट कोई सेशन करा दिया जाएगा। तो, तो दोनों दोनों टाइमिंग आपकी ये, ये वाली पैट वाली क्लास तो चलेगी आपकी इसी टाइम पर, लेकिन आपका जो रेलवे वाली क्लास है, एसएससी वाली क्लास है, ये दोनों क्लासें आपकी मॉर्निंग में होंगी और करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस कराऊंगा इंपॉर्टेंट में आपको। ठीक है, चलिए तो शुरू करें हम लोग। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो ये है, radioactivity is the fission of. Radioactivity एक फिनोमेना है जिससे एनर्जी प्रोड्यूस होती है। रेडियो एक्टिविटी मटेरियल्स होते हैं उनसे रेडियो एक्टिविटी एक फिनोमेना है, हीट एनर्जी वगैरह प्रोड्यूस होती है इससे। द न्यूक्लियस, आयन, एटम और द मॉलिक्यूल, इनमें से किसका फिनोमेना है रेडियो एक्टिविटी? जल्दी से बताइए। चलिए न्यूक्लियस, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस। चलिए करेक्ट आंसर आप लोगों का न्यूक्लियस है। इसमें यूरेनियम जो होता है, यूरेनियम 235। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है, क्वेश्चन आपसे पूछते हैं अगर कि जैसे न्यूक्लियर जो फिजन होती है, फिजन रिएक्शन जो होती है, इस फिजन रिएक्शन में क्या रिएक्शन होती है, कौन कौन से जो एटम्स हैं वो बनते हैं, कौन से एटम का विघटन होता है। तो यूरेनियम 235 जो यू टू थर्टी फाइव है आपका, ये ब्रेक होता है और ब्रेक होने के बाद ये ब्रेक होता है किसमें, बेरिलियम और क्रिप्टॉन में।
ठीक है, इसमें ब्रेक होता है, दो स्मॉल एटम्स में ब्रेक होता है, इससे एनर्जी प्रोड्यूस होती है, तो ये याद रखिएगा। और जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है इसके बाद, जो आपका न्यूक्लियर रिएक्टर्स में जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो lead, lead 206, 206 is the final product. चलिए अगला क्वेश्चन आता है, what is the unit of the physical quantity radioactivity. Radioactivity की, रेडियो एक्टिविटी की जो फिजिकल क्वांटिटी है वो क्या है? चिन्मय अस्थाना जी बोल रहे हैं स्मार्ट लग रहे हैं सर, ठीक है, आपकी नज़रों का कसूर है कि आप हमें स्मार्ट समझ रहे हैं। चलिए, रेडियम, रेडियन, बेकरल और द स्टेरेडियन और द केल्विन, इनमें से कौन सी यूनिट है रेडियो एक्टिविटी की, जल्दी से बताइए। चलिए, केल्विन से तो टेम्परेचर नापते हैं, टेम्परेचर नापा जाता है केल्विन से, और रेडियो एक्टिविटी की जो यूनिट है वो है becquerel. Becquerel is the unit of the radioactivity, ठीक है। क्यूरी नहीं होगा, आप लोग कभी अगर क्यूरी पढ़ें या रेडियन आंसर लगा रहे हैं, रेडियन कहां से हो जाएगा, रेडियन नहीं होगा बेटा, becquerel is the unit of radioactivity, the physical quantity, ठीक है। What is the physical quantity is the becquerel. Clear है चीज? चलो, एक साइंटिस्ट थे, साइंटिस्ट का नाम बेकरल था, उन्हीं के नाम पर ही है ये फिजिकल क्वांटिटी का नाम रखा गया है। आगे बढ़ते हैं, next question, the phenomena of the radioactivity was discovered by. Radio धर्मिता या रेडियो एक्टिविटी जिसको बोलते हैं, ये जो फिनोमिना है ये किसने सबसे पहले डिस्कवर किया? ऑप्शन आपके सामने है बेकरल, रदरफोर्ड, क्यूरी और द सूरी। इनमें से किस साइंटिस्ट ने ये फिनोमिना डिस्कवर किया, जल्दी से बताइए। चलिए, रेडियन तो एंगल का होता है, रॉयल राजपुताना एकदम से सही बोल रहे हैं आप, रेडियन तो एंगल नापते हैं। प्रिंस का आंसर यहाँ पे सी आया है, चलिए अच्छी बात है। चिन्मय का भी सी आया है, प्रेम का बी आया है, सोनाली का ए आया है। मुझे पता है इस क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें आप लोगों को होती हैं, कई लोग इसमें गलत आंसर लगाते हैं। रदरफोर्ड तो रदरफोर्ड तो नहीं हो सकता कहीं से भी। रदरफोर्ड जो है वो एक एटॉमिक मॉडल है, जो एटॉमिक मॉडल दिया था रदरफोर्ड ने, ये एटॉमिक मॉडल दिया था। अगर बात करें यहाँ पे क्यूरी और द बेकरल, ए और सी में दो कंफ्यूजन होते हैं हमेशा। मैक्सिमम लोगों का ए आया हुआ है, Curie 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 Curie, लेकिन इसकी जो रेडियो एक्टिविटी जो डिस्कवर की थी सबसे पहले वो किसने की थी? बेकरल ने डिस्कवर की थी, बेकरल ने। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए। आप लोग क्यूरी लगाते हैं तो क्यूरी ने, या जो मैडम क्यूरी जिसको बोलते हैं, इन्होंने दो रेडियो एक्टिव रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट है उनकी खोज की है, जिनका नाम है radium and the polonium. Radium और पोलोनियम की खोज की है, रेडियो एक्टिविटी की खोज नहीं की है, यह बात याद रखिएगा। इन्होंने रेडियम रेडियम की खोज किसने की अगर ये पूछा जाए, रेडियम और द पोलोनियम, पोलोनियम की खोज की है मैडम क्यूरी ने। अगर पूछा जाए कि रेडियो एक्टिविटी खोज किसने की है तो बेकरल ने की है। इसी वजह से जो रेडियो एक्टिविटी की यूनिट है वो वो बेकरल है, ठीक है। क्यूरी क्यूरी नहीं आती है इसमें, तो क्यूरी भी है बेकरल भी है, लेकिन सबसे पहले क्यूरी आई थी, क्यूरी के बाद सॉरी बेकरल आई थी, बेकरल के बाद क्यूरी भी यूनिट बना दी गई, ये अलग चीज़ है। लेकिन क्यूरी ने रेडियो एक्टिविटी की खोज नहीं की। आप सब लोग गलत लगा के चले आते हैं एग्जाम में और बहुत गलतियां आपसे होती हैं यहाँ पर, ठीक है।
चलो आगे बढ़े। The next question is radioactivity decay of uranium resulted the formation of the final product. जो रेडियो एक्टिविटी डिके होता है इसमें जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है ये कौन सा बनता है? आपके सामने ऑप्शंस हैं रेडियम, थोरियम, पोलोनियम और द लेड। रेडियम, थोरियम, पोलोनियम और द लेड। रेडियम और इसकी जो खोज है वो तो की किसने? क्यूरी ने की, ये क्यूरी ने की। लेकिन आपसे पूछा गया फाइनल प्रोडक्ट कौन सा बनता है, तो इसमें जो फाइनल प्रोडक्ट बनके जो तैयार होता है वो फाइनल प्रोडक्ट बनता है कौन सा? लेड 206, लेड 206। ठीक है, बाकी और चैन होती है इसकी रेडियो एक्टिविटी की, फाइनल प्रोडक्ट लेड बनता है। Prem Chinmay right answer, lead lead lead, बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं। In Indian nuclear weapon was tested at, जो इंडिया का न्यूक्लियर वेपन टेस्ट हुआ था ये कहां पर हुआ था? श्रीहरिकोटा, बेंगलोर, पोखरन और द कांचीपुरम, इनमें से किस जगह पर? तो इंडिया का जो जो न्यूक्लियर टेस्ट था ये बहुत ही गुप्त तरीके से किया गया था, क्योंकि जो जो यूनाइटेड नेशंस है या और भी कंट्रीज के द्वारा जो आपकी ट्रीटीज़ हुई थी उन ट्रीटीज़ में बताया गया था कोई भी कंट्री न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेगी, न्यूक्लियर हथियार नहीं बनाएगी। तो इंडिया ने ये टेस्ट छुप के किया था कहाँ पर? पोखरन। अब यहाँ से सवाल एक और पूछा जाता है कभी कभी कि पोखरन कहाँ पर पड़ता है, तो पोखरन इज इन जैसलमेर, राजस्थान। कहाँ पर? जैसलमेर, जैसलमेर में है पोखरन, राजस्थान में है। एक सवाल और यहां से पूछा जाता है कि ये जो टेस्ट हुआ ये कब हुआ या कब किया गया, कौन सी ईयर में किया गया, ये भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाता है। या इस टाइम पर कौन प्राइम मिनिस्टर थे, who is the prime minister at the Pokhran test, कौन सी ईयर में ये टेस्ट हुआ, ये तीन चार तरीके के सवाल यहां से बनते हैं एसएससी में। इसके अलावा और कुछ यहां से नहीं पूछा जाता है। ठीक है, चलिए जल्दी से भी बता दीजिए कौन सी ईयर में टेस्ट हुआ पोखरन, कौन प्राइम मिनिस्टर थे इस टाइम पर। ओनियन महंगा हो गया था, ओनियन इसलिए महंगा हो गया था, मूवी में दिखाया गया अभी, एक मूवी आई थी अभी जॉन इब्राहिम की। ओनियन क्या करता है, रेडियो एक्टिविटी जो तरंगे हैं उनको छुपा लेता है, उनको उनको एब्जॉर्ब कर लेता है। 1998 दीपक कुमार, 11 मई 1998, 11 मई, 11 मई 1998, यू आर एब्सोल्युटली राइट, 11 मई 1998 और अटल जी वहां पर प्राइम मिनिस्टर थे, रॉयल राजपुताना जी, एकदम से सही आंसर है आपका। अटल बिहारी जी, अटल बिहारी वाजपेयी जी जो थे अटल जी, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे। यही क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। ठीक है बात, चलो आगे बढ़े। The next question is radioactivity is measured by calorimeter, polarimeter, barometer और द गीगर मुलर काउंटर। इनमें से किससे रेडियो एक्टिविटी नापी जाती है? These are the four options, calorimeter, polarimeter, barometer and the Geiger Muller counter. इनमें से किससे नापी जाती है रेडियो एक्टिविटी? चलिए जल्दी से बताइए।
अगर बात करें कैलोरीमीटर की तो इससे हीट नापी जाती है। हीट कौन सी हीट? जो केमिकल रिएक्शंस से निकलती है। केमिकल रिएक्शंस में जो हीट निकलती है या एब्जॉर्ब होती है, कितनी छोड़ी जाती है या नापी जाती है, किससे? कैलोरीमीटर से नापी जाती है। यहाँ पे दूसरा लिख रखा है पोलरीमीटर। पोलरीमीटर से एंगल नापा जाता है। एंगल, जब लाइट पोलराइज होती है, पोलराइज होने के बाद कितने एंगल पर वो पोलराइज हुई, तो वो एंगल नापते हैं पोलरीमीटर से। बैरोमीटर से आप सबको पता है, बैरोमीटर से एयर जो प्रेशर होता है उसको नापते हैं बैरोमीटर से। लेकिन आपका जो गीगर मुलर काउंटर है इससे नापा जाता है रेडियो एक्टिविटी, ठीक है। Geiger Muller counter, D is the answer. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सबके आंसर सही है, एक दो लोगों के गलत हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एग्जाम में गलत मत करिएगा। आगे बढ़ते हैं। Which gas does not form the part of atmosphere? इनमें से कौन सी गैस है जो एटमॉस्फेयर का पार्ट नहीं है, मतलब एटमॉस्फेयर में वो गैस नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। नाइट्रोजन, हीलियम, क्लोरीन या none of the above. Which of the gas is not the part of part of the atmosphere? Science series finish हो गया यूसुफ, ये रिवीजन करवा रहा हूं मैं। मंडे से आपकी जो ज्योग्राफी जहां से कंटिन्यू होनी थी वो मंडे से कंटिन्यू हो जाएगी। टाइमिंग आपकी रहेगी साढ़े पाँच बजे, फाइव थर्टी डेली टाइमिंग रहेगी। इसमें लूसेंट की सीरीज हम लोग खत्म करेंगे। टारगेट हमारा पाँच हज़ार क्वेश्चंस का है। ज्योग्राफी की सीरीज चल रही है, इसके बाद हिस्ट्री या पॉलिटी खत्म शुरू करेंगे, जैसा आप लोग चाहेंगे वैसा, ठीक है। आंसर आ रहा है आप लोगों के क्लोरीन, क्लोरीन, क्लोरीन। बहुत ही सही आंसर है आप लोगों का कि क्लोरीन जो है आपका एटमॉस्फेयर में नहीं पाया जाता है। क्लोरीन जो मिलती है दो जगह पे मिलती है, वो जगह पे जान लीजिए। पहली आपकी जगह होती है जहां पे ओशियन, ओशियन वाटर में मिलती है, ओशियन वाटर में मिलती है, पहली जगह तो ये हो गई। कहाँ पे पाई जाती है ये भी पूछ सकता है एग्जामिनर आपसे। दूसरी जो जगह हो गई, दूसरी मिलती है अर्थ के क्रस्ट में, अर्थ के क्रस्ट में मिलती है। ये दो जगह हैं जहां से क्लोरीन पाई जाती है। अब ओशियन वाटर में ऐसा क्या होता है जिससे क्लोरीन पाई जाती है? तो नमक पाया जाता है, सोडियम क्लोराइड, मैग्नीशियम क्लोराइड। तो क्लोराइड जो नमक होता है, नमक की फॉर्म में ये ओशियन वाटर में फैली होती है। इसका सबसे बड़ा स्रोत है NaCl, sodium chloride is the main source. अगर अर्थ क्रस्ट की बात करें तो अर्थ क्रस्ट में भी, अर्थ क्रस्ट में भी पाया जाता है क्या? NaCl पाया जाता है, सोडियम क्लोराइड या नमक पाया जाता है, जिसको रॉक, चट्टाने आप बोलते हैं, चट्टानों में नमक निकलता है, वहां पर आपकी क्लोरीन पाई जाती है, जिसके मेन मेन जो नाम है वो नोट कर लीजिए। हेलाइट नाम है, हेलाइट के बाद आप नोट कर लीजिएगा सिल्वाइट। हेलाइट और सिल्वाइट दो नाम है जो पाए जाते हैं अर्थ क्रस्ट में। हेलाइट, हेलाइट बोलते हैं किसको? NaCl को बोलते हैं, NaCl को हेलाइट बोलते हैं। और एक आता है sylvite, S Y L V I T E, S Y L V I T E, ये होता है पोटेशियम क्लोराइड, KCl होता है। तो NaCl को बोला जाता है जो क्रस्ट में पाया जाता है उसको हेलाइट बोलते हैं, और KCl पोटेशियम क्लोराइड जो अर्थ की क्रस्ट में पाया जाता है इसको बोलते हैं सिल्वाइट बोलते हैं। ये दो तीन चार क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं कि हेलाइट को क्या बोलते हैं, सिल्वाइट को क्या बोलते हैं, हेलाइट और सिल्वाइट कहाँ पे पाए जाते हैं, अर्थ की क्रस्ट में कौन सी फॉर्म पाई जाती है, ओशियन वाटर में क्लोरीन कौन से फॉर्म में पाई जाती है, ये इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। चलिए यूसुफ रजा जी, साइंस की एक सीरीज पड़ी हुई है थाउजेंड क्वेश्चंस की, आप प्लेलिस्ट है वहां पर देख लीजिएगा, उसमें पूरे पूरे थाउजेंड क्वेश्चन कराए हुए हैं। Which fibre is used for making bristles of brushes, जो ब्रश बनते हैं, ब्रश, ब्रश के जो फाइबर, ब्रश के जो देखा होगा, ब्रश के जो सॉफ्ट वाला पार्ट होता है जिसे पॉलिश करते हैं या लड़कियां मेकअप लगाती हैं, डिफरेंट टाइप के ब्रश होते हैं, इतने नाम भी नहीं पता होंगे आप लोगों को कितने कितने टाइप के ब्रश होते हैं। फाउंडेशन का अलग ब्रश, ब्रश होता है, लाइनर का अलग ब्रश होता है, और आई के ऊपर लगता है उसका अलग ब्रश होता है, अलग अलग तरीके के ब्रश होते हैं। ये ब्रश जो है वो किसके बनाए जाते हैं? केवलर, नाइलॉन सिक्सटी सिक्स, टेरिलीन और दी लेक्सिन, इनमें से किसके किसके ब्रश बनाए जाते हैं, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो नाइलॉन 66 के ब्रश बनाए जाते हैं, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड है नाइलॉन 66, इसके ब्रश बनते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा ब्रश और भी तरीके से बनाए जाते हैं, अभी तो नाइलॉन 66 है, लेकिन और भी सॉफ्ट ब्रश पाए जाते हैं जिसमें स्क्वायरल जो गिलहरी होती है, गिलहरी, गिलहरी या जिसको स्क्वायरल बनते हैं, तो गिलहरी के बाल से भी, गिलहरी के बाल से ब्रश बनाए जाते हैं। खास करके जो मेकअप के ब्रश बनते हैं ये गिलहरी के बाल से बनाए जाते हैं। कुछ ब्रश अलग अलग कैटेगरी के पाए जाते हैं, इसके भी होते हैं, इसके भी होते हैं, बट इसके महंगे पाए जाते हैं बहुत ज़्यादा। गिलहरी से बनते हैं। गिलहरी के अलावा बात की जाए तो घोड़े जो होते हैं, घोड़े या हॉर्सेज जैसे बोलते हैं, हॉर्सेज से भी, हॉर्सेज के बाल से भी ब्रश बनाए जाते हैं, हॉर्सेज के बाल से भी हेयर से ब्रश बनाए जाते हैं। पिग होता है, पिग के पिग के हेयर से भी ब्रश, जो हेयर होते हैं इससे भी ब्रश बनाए जाते हैं। अलग अलग जगह पे यूज होते हैं ये, तो इसीलिए जो जानवर के बाल होते हैं ये काटने के बाद बेच लिए जाते हैं, बेचने के बाद इनका यूज होता है इंडस्ट्रियल में, ठीक है। पेंट ब्रश बनते हैं इसके, जो पिग होता है, पिग पिग हेयर होता है, पिग हेयर के बनते हैं पेंट ब्रश, जैसे आप पेंट करते हैं ये हेयर से बनते हैं। अब यहाँ पे आती है तीन नाम और है, केवलर, टेरिलीन और द लेक्सिन। ये कहाँ का आप यूज होते हैं? तो कभी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बुलेट प्रूफ जैकेट्स जो बनती हैं, बुलेट प्रूफ जैकेट्स, ठीक है, बुलेट प्रूफ जैकेट्स जो बनती हैं ये किसकी बनती हैं? तो ये जो केवलर है ना, केवलर की बनती है बुलेट प्रूफ जैकेट। ये नोट कर लीजिएगा, ये एग्जाम पूछा गया है क्वेश्चन, एग्जाम एसएससी वगैरह में पूछा गया है कि बुलेट प्रूफ जैकेट्स आखिर किसकी बनती हैं, ऑप्शन सही थे। टेरिलीन, टेरिलीन बोलते हैं, टेरिकॉट बोलते हैं। तो जो साड़ियां आती हैं, खासकर जो सिल्क वाली साड़ियां होती हैं जिन पे कढ़ाई बढ़ाई की जाती है, तो दो तरीके की साड़ियां होती हैं, कपड़े होते हैं, एक तो होते हैं कॉटन वाले और एक तो होते हैं टेरिकॉट या टेरिकॉट या टेरिलीन के बनाए जाते हैं। तो जो कॉटन के होते हैं इसमें जो चिकन का काम किया जाता है लखनऊ में, जो जो चिकन का काम होता है ये टेरिकॉट के कपड़े में भी होता है और कॉटन के कपड़े में भी होता है। तो जो कपड़ा हल्का सा सिल्क, जो सिल्क टाइप का होता है, फिसलता है, वो टेरिलीन होता है। तो यहाँ से साड़ी बनाई जाती है, इससे साड़ी या कपड़े बनाए जाते हैं। फिर आता है लेक्सन। लेक्सन से क्या बनता है? लेक्सन से, तो लेक्सन से जितनी भी आपकी बोटल्स बनती हैं, जो पानी की बोटल्स आप पीते हैं, तो पानी की बोटल्स वगैरह और जो आपके फ़ोन होते हैं, सेल फोन होते हैं, इसके जो केस बनाए जाते हैं, ऊपर के जो कवर बनाए जाते हैं, इन सब में जो प्लास्टिक यूज होती है वो लेक्सन यूज होती है। ये आप याद रखिएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
अगला क्वेश्चन आता है आपका यहाँ से कि bauxite is an ore of which of the following metals, क्योंकि मेटल्स जो हैं वो फ्री फॉर्म में नहीं पाए जाते हैं, कुछ मेटल्स पाए जाते हैं, बाकी ओर में पाए जाते हैं, वहां से वो मेटल निकाले जाते हैं। तो बॉक्साइट बहुत बार पूछा गया है, तो this is the ore of the aluminium, aluminium का ओर है बॉक्साइट, ठीक है। चलो आगे बढ़े। Quartz is made up of, quartz किसका बना बना होता है, जिससे क्वार्ट्ज से ग्लास बनता है। क्या बनता है? क्वार्ट्ज से ग्लास बनाया जाता है, कांच, कांच जिसे बोलते हैं आप लोग, कांच या ग्लास बनाया जाता है। ये किसका बना होता है? Calcium sulphate, calcium silicate, sodium sulphate या सोडियम सिलिकेट। चलिए ठीक है, तो इसका जो फॉर्मूला होगा वो क्या हो जाएगा? सोडियम सिलिकेट। बहुत बढ़िया, एल्युमिनियम, एल्युमिनियम, एल्युमिनियम। चलिए अब इसका बताइए आप लोग फटाफट, quartz is made up of, D answer है, सुब्रा सिंह ने आंसर दिया है D. Subra your answer is right, absolutely right. ये होता है सोडियम, चलिए सोडियम सिलिकेट, सोडियम सिलिकेट होता है क्वार्ट्ज। चलो आगे बढ़े, सोडियम सिलिकेट होता है, डी आंसर है। सुब्रा का आंसर सही है, और किसने आंसर दिया है? सावन चौहान का आंसर सही है यहाँ पर, और सबके आंसर ये गलत हैं, और सबके गलत हैं। अमित अमित यदुवंशी का भी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, the question is fermentation of milk is curd due to. अब दूध से देखो बहुत सवाल आते हैं एसएससी में, खासकर CHSL और CGL में बहुत सवाल पूछे गए हैं दूध के ऊपर कि फर्मेंटेशन जो होता है दूध का वो किसके कारण होता है, जो दूध फट जाता है। कभी कभी देखा होगा दूध लेके आए, दूध में खट्टी स्मेल आने लगती है, तो वो खट्टी स्मेल किस वजह से आती है? एक बैक्टीरिया होता है जिसको बोलते हैं हम लोग लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस, इसके कारण जो एसिड प्रोड्यूस होता है उसको बोलते हैं लैक्टिक एसिड। ये लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है दूध में, जिसके कारण दूध जो है वो फट जाता है। दूध फटने के साथ साथ में जो दही बनती है या दूध का खट्टापन जो पाया जाता है, सबका आंसर यहाँ पे क्या होगा? लैक्टोबैसिलस होगा। लैक्टो से ही शुरुआत होती है, तो बैक्टीरिया हो जाएगा लैक्टोबैसिलस, एसिड हो जाएगा लैक्टिक एसिड हो जाएगा। और यहाँ पर अगर पूछा जाए कि कौन सा जो एसिड है, हार्मोन जो लैक्टोज करके, लैक्टोज, लैक्टोज शुगर होती है, जो शुगर पाई जाती है दूध में, इसको क्या बोलते हैं? लैक्टोज बोलते हैं। जो दूध हमें पीने में क्या लगता है? मीठा लगता है, अगर चीनी डालें उसमें ना डालें, लेकिन हल्का सा मीठापन दूध में रहता है। ये किस वजह से रहता है? ये रहता है लैक्टोज की वजह से। तो लैक्टोज ही वर्ड यूज हुआ है दूध के लिए, लैक्टोज, लैक्टोबैसिलस और द लैक्टिक एसिड, ये तीन नाम आपको याद रखने हैं। यहां से एक सवाल और बनता है कि जब हम दौड़ते हैं या एक्सरसाइज करते हैं, कभी कभी आप जिम गए होंगे या स्टार्टिंग में दौड़ना शुरू किया होगा, तो मसल्स में आपके पेन होता है। वो मसल्स में पेन किस वजह से होता है? तो मसल्स में पेन भी किस वजह से होता है? वो, वो मसल्स में जो एसिड बनता है वो कौन सा बनता है? लैक्टिक एसिड बनता है मसल्स में, मसल्स में लैक्टिक एसिड बनता है। और यहां से घूम घूम के कई सारे सवाल आपसे पूछे जा चुके हैं। चलिए आगे देखते हैं। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज, जो दूध है काफी समय रखने पर खट्टा हो जाता है, किसकी वजह से होता है? चुपचाप जहां पर भी लैक्ट दिख जाए, जहां पर भी लैक्ट दिखे चुपचाप आंसर लगा दो, लैक्टिक एसिड। लैक्टिक एसिड से आपका क्या होता है? ये दूध में पाया जाता है। सिट्रिक एसिड की बात करें, जितने भी खट्टे फल होते हैं, खट्टे फल होते हैं, खट्टे फल, यहां पे सिट्रिक एसिड पाया जाता है, सिट्रिक एसिड, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
Curd is sour due to the presence of, दही खट्टा होता है किसकी वजह से? दही खट्टा किसकी वजह से होता है? फिर से आप क्या करेंगे, लैक्टिक एसिड लगा देंगे, लैक्टिक एसिड। फिर से दही किसकी वजह से खट्टा होगा? लैक्टिक एसिड की वजह से होगा। यहाँ पे टार्टरिक एसिड भी यूज हुआ है, तो यहाँ पे टार्टरिक एसिड बोलते हैं या कि आम भाषा में इसको टाटरी बोलते हैं। जो गांव वगैरह हम लोग रहते होंगे या किचन के लिए लेके आते हैं खट्टा वाला सामान, तो उसको टाटरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टाटरी बोलते हैं। तो जितने भी लोग गोलगप्पे खाने जाते हैं, गोलगप्पे खाने वाले जो इमली खिलाते हैं ना आपको, बोलते हैं कि इमली का पानी है ये, तो इमली भी कुछ लोग डालते हैं जो महंगा देते हैं गोलगप्पा, लेकिन जो आम लोग होते हैं जो नॉर्मल रेट पे गोलगप्पा देते हैं, गली में घूमते रहते हैं, ये इसमें टाटरी डालते हैं। टाटरी यानी कि टार्टरिक एसिड, या टार्टरिक एसिड पाया कहाँ जाता है? तो ये इमली में पाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, इमली, इमली। और एक जमाना था जब गोलगप्पे दो रुपए के पांच मिलते थे, आजकल तो तीस रुपए चालीस रुपए के गोलगप्पे पांच देते हैं, मतलब चार पांच गोलगप्पे देंगे तीस चालीस रुपए के। इतनी महंगाई हो गई आजकल गोलगप्पों में। चलिए, पास्चराइजेशन ऑफ मिल्क मींस, दूध के पास्चराइजेशन का क्या मतलब है? पास्चराइजेशन का क्या मतलब है जल्दी से बताइए। पास्चराइजेशन ऑफ मिल्क, इसका मतलब होता है कि दूध को, जो दूध आपके पास आता है ये पास्चराइज मिल्क होता है। देखो, एक तो आता है हमारे पास सुबह सुबह दूध आता है जो अट्ठाईस रुपए का तेईस रुपए का पैकेट मिलता है, ये तो होता है नॉर्मल मिल्क होता है, इसमें से क्रीम निकाल ली जाती है बस। लेकिन एक दूध और आता है जो नब्बे रुपए अस्सी रुपए लीटर के आसपास आता है, कागज के डिब्बे में होता है, उसमें लिखा होता है पास्चराइज मिल्क। ये दूध जो है बहुत लंबे समय तक चल सकता है, खराब नहीं होता है। तो ये क्या किया जाता है इसमें, इसमें हीट किया जाता है मिल्क को, और कितने डिग्री सेल्सियस पे हीट किया जाता है? ये हीट किया जाता है बच्चा, ये बासठ डिग्री सेल्सियस, सिक्सटी टू डिग्री सेल्सियस के ऊपर इसको कंटिन्यूसली हीट करते हैं। कितने टाइम के लिए? अट्ठाईस से तीस मिनट के लिए, जिससे दूध को लंबे समय तक स्टोर किया जा सकता है। हमारी जो मम्मियाँ हुआ, मम्मी होती हैं घरों में, मम्मी या जो भी घर में लेडीज होती हैं जो खाना बनाती हैं, ये दूध को कई बार गर्म करती हैं, ताकि गर्म करने पर क्या होता है कि जो बैक्टीरिया इसमें बनता है, लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया होता है, ये मर जाता है और दूध जल्दी हमारा खराब नहीं होता है। तो अगर टाइम टू टाइम दूध को गर्म करते रहते हैं तो बैक्टीरिया फॉर्मेशन नहीं होता है, एसिड फॉर्मेशन नहीं होता है, जिस वजह से दूध हमारा खराब नहीं होता है। वरना बैक्टीरिया बन गया तो वह एसिड रिलीज करेगा और यहाँ पर क्या होगा, दूध खराब हो जाएगा, ये फट जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा। और यहाँ से क्वेश्चन एक और बनता है कि इसकी खोज किसने की, तो आप पास्चराइजेशन जो जो मेथड है इसकी खोज किसने की, तो लुइस पास्चर, याद रखिएगा लुइस पास्चर यहाँ पे खोज की किसने, पास्चराइज मेथड की। तो ध्यान दीजिएगा लुइस पास्चर हमेशा याद रखिएगा, ये पास्चराइजेशन रिलेटेड है। चलिए आगे बढ़े। मिल्क शुगर, मिल्क शुगर क्या है? लैक्टोज, माल्टोज, गैलेक्टोज या सुक्रोज, इनमें से कौन से टाइप की शुगर है जो दूध में पाई जाती है? ये क्वेश्चन भी दूध से बना हुआ है। तो लैक्टोज, माल्टोज, गैलेक्टोज और सुक्रोज, इनमें से कौन, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। चलिए, ये मजेदार क्वेश्चन होते हैं, इनको क्वेश्चन करने मजा आता है और बहुत ज्यादा डीप में केमिस्ट्री पढ़ने की जरूरत नहीं है, डीप में क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं।
चलिए यहाँ पे क्वेश्चन है कि मिल्क शुगर, मिल्क शुगर या शुगर में कौन सी मिल्क पाई जाती है। मैंने आपसे बोला, एक ट्रिक बताई थी कि जहां भी दूध से लेना देना हो लैक्ट लगा दीजिएगा, लैक्ट यानी लैक्टोज। अरे रे रे पारुल शुक्ला, पारुल माल्टोज कैसे लगा रहे हो बेटा? अभी मैंने बताया आप लोगों को कि जहां भी दूध की बात हो लैक्ट लगा दीजिएगा, लैक्टिक एसिड, लैक्टोज, लैक्टोबैसिलस, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, लैक्टोज जो शुगर होती है ये पाई जाती है किसमें, दूध में पाई जाती है। कहां पे पाई जाती है, दूध में पाई जाती है। अब यहां से क्वेश्चन एक और बनता है कि जो गेहूं या या मक्का, गेहूं मक्का या जो बाजरा वगैरह होती है, जो अनाज होते हैं, इन अनाजों को भी खाइए आप तो हल्का सा मीठा बनाता है, मीठा टेस्ट आता है। ये मीठा टेस्ट कौन सी शुगर इसमें पाई जाती है, ये भी सवाल पूछा गया है। तो माल्टोज, माल्टोज जो पाई जाती है ये वीट में पाई जाती है, वीट में, वारले में पाई जाती है, जो बारले वगैरह में पाई जाती है, और मक्का मेज वगैरह में भी जो शुगर पाई जाती है, जो मीठापन होता है वो किसकी वजह से होता है, माल्टोज की वजह से होता है, ठीक है। और इसीलिए लोग बोलते हैं कि अनाज खाइए, इसमें चीनी मत मिलाइए, क्योंकि चीनी को क्या होता है, तोड़ना तोड़ा जाता है माल्टोज में, तो माल्टोज में तोड़ती है, उसके बाद स्टार्च वगैरह को भी तोड़ा जाता है, तो माल्टोज तो वैसे ही आपकी स्मॉलेस्ट स्मॉल यूनिट है, ठीक है। फिर आपका गैलेक्टोज आता है, गैलेक्टोज कहाँ पे पाया जाता है ये भी पूछा गई बार। तो जो आपका आलू जिसे खाते हैं आप, पोटैटो खाते हैं, पोटैटो के साथ साथ में आप शुगर बीट जिसको बोलते हैं शकरकंद बोलते हैं, शकरकंद हो गया, शुगर हो गया, सॉरी आलू हो गया, इन सब में कौन सा पाया जाएगा, गैलेक्टोज पाया जाएगा। लिख लीजिए शुगर बीट, ऐसे करके नोट्स बना लीजिएगा, शुगर बीट, शकरकंद वगैरह में गैलेक्टोज पाया जाएगा। अब आती है सुक्रोज। सुक्रोज क्या होती है, चीनी होती है जो आपके गन्ना वगैरह में पाई जाती है ना, गन्ना में पाई जाएगी, ये सुक्रोज होती है, इसमें गन्ना से जो निकलती है sucrose. Sucrose is the normal form of चीनी, तो ये गन्ना यानी कि शुगर केन, शुगर केन से हो गया सुक्रोज। ये पॉइंट आप याद रखिएगा, यहां से क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, ठीक है बात। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question. The question is what is the milk of magnesia. अब जब मिल्क से क्वेश्चन आया है तो ये भी पूछ लेते हैं कि what is the milk of magnesia. Milk of magnesia किसको बोला जाता है, ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है मैग्नीशियम कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इनमें से किसको बोला जाता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। एक नाम और है इसका, वो भी लिख देता हूं मैं आप लोगों के सामने, एंटा एसिड भी बोलते हैं इसको, एंटा एसिड भी बोलते हैं इसको, एंटा एसिड बोलते हैं। एंटा एसिड के साथ साथ में इसका फॉर्मूला है एम जी ओ एच का होल ट्वाइस। ये भी कभी कभी पूछा गया कि what is the formula of milk of magnesia, तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। क्या होता है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है। आप लोगों ने कई बार सुना होगा घरों में जब बुजुर्ग लोग हमारे होते हैं, मम्मी पापा जैसे हुए या चाचा वगैरह हुए या दादा दादी वगैरह हुए, या हम लोगों के भी एज में होता है कि एसिडिटी हो जाती है। एसिडिटी होती क्या है? एसिडिटी कभी भी लोग जो समझते हैं कि एसिड ज़्यादा बन गया आपके पेट में, ये गलत गलत फिनोमेना है। लोग गलत बोलते हैं आपसे कि पेट में ज़्यादा एसिड बन गया है। होता क्या है कि जब स्टमक में बाय स्टमक में एचसीएल हाइड्रोक्लोरिक जो एसिड होता है ये रिलीज होता है खाना पचाने के लिए, जब ये एसिड कम मात्रा में सिक्रीट होता है तो जिस वजह से ये स्टमक क्या करता है और एसिड को मंगाता है कहां से, इंटेस्टाइन से और एसिड को खींचता है। तो जो एसिड आता है उस एसिड की वजह से पेट में, और वो एसिड आता है हमारे हमारी जो नली होती है, आहार नलिका होती है, ग्रास नली, इसमें पहुंचता है तो हमको जलन पैदा होती है। हम क्या करते हैं, ऊपर से ये पी लेते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड या एंटा एसिड पी लेते हैं, जिससे उस टाइम के लिए हमको रिलीफ तो मिलती है, लेकिन this is not a permanent solution of the acidity. तो इनो पीने से, इनो से क्या होता है, जलन कम हो जाती है, लेकिन एसिडिटी का वो सही सोल्यूशन नहीं है। ठीक है बात। चलिए, अच्छी मात्रा में पानी पीजिए, जब भी कभी एसिडिटी हो खूब ढेर सारा पानी पीजिए, पानी पीजिए, ठीक है। इनसे क्या होगा, आपकी एसिडिटी खत्म हो जाएगी। नींबू वगैरह पी सकते हैं आप। चलिए आगे देखते हैं। Which among the following element is found in maximum percent in the human body? Human body में या मानव के शरीर में सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा चीज क्या पाई जाती है? ठीक है, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और द ऑक्सीजन. पारुल शुक्ला, काम खत्म सिर्फ छह सेकंड में, काम खत्म छह सेकंड में। मजा तो देता है थोड़ी देर के लिए, लेकिन बहुत लंबे टाइम पे सजा हो जाती है वो। <laughs> चलो छह सेकंड में बड़े अच्छे अच्छे ऐड बनाते हैं, मतलब दिल का रास्ता, पत्नी का ऐड बना दिया, भावनाओं के साथ खेलते हैं एडवर्टीजमेंट वाले भाई। हाँ, इनो का मतलब पत्नी और पति के रिश्ते पे इनो बनाने की क्या जरूरत थी आपको कि भाई पति के पेट का रास्ता दिल, दिल का रास्ता पेट से होके जाता है, तो इनो पिला दीजिए उसको, ठूस ठूस के खिला दीजिए ताकि इनो खाने, इनो पीने के बाद वो और खा ले और उसका दिल खुश हो जाए। अजीब एडवर्टीजमेंट एडवर्टाइज बनाते हैं। चलिए यहाँ बताइए, which among the following element is found in the maximum percentage in the human body? Human body में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? चलो बताओ यार, क्या पाया जाता है सबसे ज्यादा? चलो ऑक्सीजन पाई जाती है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा पाई जाती है ऑक्सीजन पाई जाती है। ये रट लो एकदम, यहां से सवाल बनता है, जरूरी नहीं हमेशा ऑक्सीजन से ही पूछ दें, कभी कभी सवाल यहां से आता है और अलग अलग टाइप में पूछा जाता है। जैसे अगर पूछा जाए वाटर कितने परसेंट आता है, तो ध्यान दीजिएगा 16% के आसपास प्रोटीन होती है, वाटर जो है 62% के आसपास होता है। यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी में 1% के अराउंड होती है, फैट जो होता है वो 16%, नॉर्मल परसेंट की बात कर रहा हूँ, मेरे जैसे आदमी का तो फैट जो है थोड़ा ज्यादा होगा, ठीक है, एक नॉर्मल आदमी है उसकी फैट की बात कर रहा हूँ 16%। यहाँ पे आ जाए ऑक्सीजन पैंसठ परसेंट, कार्बन अठारह percent, hydrogen nine point five percent, nitrogen three point two percent, calcium one point five, phosphorus one point two, इसके अलावा potassium zero point four, sulphur zero point two, sodium zero point two, chlorine zero point two, magnesium zero point one और अदर जो होते हैं वो पाए जाते हैं एक परसेंट से भी कम पाए जाते हैं। ठीक है बात, चलो आगे बढ़े। चलो, what is the element that is in the highest percentage in the composition of the earth? अब मानव शरीर, मानव कहाँ रहता है? अर्थ पर रहता है, तो अर्थ में बता दो, अर्थ में सबसे ज्यादा कौन सी चीज पाई जाएगी? क्रस्ट की बात कर रहे हैं लोग, सिलिकॉन, ऑक्सीजन, मैग्नीशियम और द आयरन, इनमें से कौन सी चीज अर्थ की क्रस्ट पे सबसे ज्यादा पाई जाती है? चलिए जल्दी से बताओ बच्चा। यहां पे भी मानव शरीर में भी ऑक्सीजन पाई जाती है, यहां पे भी देखो ऑक्सीजन होगा या वाटर होगा, दो में से कोई एक ही ऑप्शन देंगे निषाद जी। अच्छा स्क्रीनशॉट लेना, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार जल्दी से। आप लोग बता दिया करिए कब आपको स्क्रीनशॉट लेना, मैं वहां पर रोक दूंगा। अब ले लिया होगा आई थिंक स्क्रीनशॉट आप लोगों ने। चलिए ये बताइए, यहां पर भी बात की जाए तो सबसे ज्यादा पाई जाती है अर्थ की क्रस्ट में ऑक्सीजन होती है। ऑक्सीजन के बाद बात की जाए सिलिकॉन पाई जाएगी, सिलिकॉन के बाद बात बात की जाए तो एल्युमिनियम होगा, एल्युमिनियम के बाद पाया जाता है आयरन पाया जाता है। तो ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्युमिनियम और आयरन, ये चार चीजें टॉप में पाई जाती हैं, ये नोट कर लीजिएगा। ऑक्सीजन टॉप पे होगी, ऑक्सीजन वन टॉप पे, दूसरे नंबर पे सिलिकॉन होती है, तीसरे नंबर पे आपका पाया जाएगा एल्युमिनियम, तीसरे पे एल्युमिनियम, और चौथे पे पाया जाएगा आपका कौन सा, आयरन पाया जाएगा, आयरन। तो ये पॉइंट नोट कर लीजिए यहां से। चलो आगे बढ़े। <laughs> अंशुमन केसरी का कमेंट पढ़ेगा आप लोग, बहुत मजेदार कमेंट किया अंशुमन केसरी जी ने। चलो कंपोजिशन ऑफ अर्थ यहां से देख लीजिए, यहां से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऑक्सीजन जो है वो सैंतालीस परसेंट है, सिलिकॉन जो है वो अट्ठाईस परसेंट है, एल्युमिनियम आठ परसेंट है, आयरन फाइव परसेंट, कैल्शियम four percent, sodium three percent, potassium two point six percent और the magnesium, magnesium is the two point O percent. ठीक है, चलो ये आप नोट कर लीजिएगा, इसको इस फॉर्म में नोट कर लीजिएगा, इस जहां भी पढ़ते हैं इसको नोट कर लीजिएगा। यहां से सवाल पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है, कई बार पूछा गया है। Which is the second most abundant element on the earth crust, तो सिलिकॉन हो जाएगा। Which is the most abundant metal on the earth crust, अगर मेटल से आपसे पूछा जाएगा तो वो वहां पे एल्यूमिनियम हो जाएगा, आयरन नहीं होगा, आयरन दूसरे नंबर पे आता है, iron is on the second number. ठीक है, चलो which among the following coal contains 90% of the carbon, इनमें से कौन से कोल की कैटेगरी है जिसमें 90% कार्बन पाया जाएगा? तो कोल किस लिए यूज होता है? जिसमें कोयला पाया जाता है, कोल होता है, कार्बन होता है। तो सबसे ज्यादा जो कार्बन होगा वही कोल अच्छा होगा, वही कोल अच्छा होगा। तो सबसे ज्यादा कोल कौन से में पाया जाएगा, किसमें पाया जाता है बच्चा जल्दी से बताइए। एंथ्रेसाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट, ये पीट, ये कैटेगरी होती है कोयले की, इसमें 90% से ज्यादा जो कार्बन है वो पाया जाएगा किसमें, एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट में पाया जाता है 90% से ज्यादा कार्बन पाया जाता है। और सवाल अगर आपसे ये भी पूछा जाता है कि which is the which is the most most useful कह सकते हैं इसको, या सबसे अच्छी जो वैरायटी है कोयले की वो कौन सी होती है, तो वो एंथ्रेसाइट आ जाएगी। ये वेस्ट होती है, ये बेस्ट होती है, 90% के आसपास पाया जाता है। अगर यहीं से पूछा जाए कि सबसे बेकार कोयले की प्रजाति कौन सी है, तो पीट आएगा। पीट इज द सबसे बेकार, बेकार होती है, इसमें जो कार्बन कंटेंट बहुत कम होता है। इसके अलावा इसमें मॉइस्चर बहुत ज्यादा होता है, मॉइस्चर ज्यादा होता है, इसमें कार्बन कंटेंट बहुत कम होता है। ठीक है, चलो अगला question, the fundamental particles present in the nucleus of an atom. Atom के जो फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं ये कौन से होते हैं? Electron, proton, proton, neutron, neutron, electron, neutron, positron. The fundamental particle present in the nucleus of an atom, atom के न्यूक्लियस में कौन से पाए जाते हैं?
तो एटम में पाया जाता है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अगर न्यूक्लियस की बात करें तो यहाँ पे होते हैं प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। ऑर्बिट की बात करें तो ऑर्बिट में होते हैं इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं ऑर्बिट में और प्रोटॉन न्यूट्रॉन पाए जाते हैं सेंटर में पाए जाते हैं। तो जो न्यूक्लियस में होता है ये होता है मास, ये होता है mass, atomic mass proton plus neutron. अगर एटॉमिक नंबर की बात की जाए तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो हो जाएंगे ये एटॉमिक नंबर हो जाएंगे। ऐसे करके सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े। अगला question, nucleus of an atom consist of, ये सवाल देखो दूसरे तरीके से भी ऐसे पूछा जाता है, तो यहां भी आंसर क्या हो जाएगा, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन हो जाएगा। ये कई बार पूछा गया है, यहीं से सवाल। एक क्वेश्चन और इसी में आता है, वो कैसे पूछा जाएगा कि the atomic number of carbon is six. Atomic number carbon का क्या है, सिक्स है, सिक्स है, और इसका जो एटॉमिक मास है वो बारह है। एटॉमिक मास क्या है, बारह है। अब पूछा गया है आपसे कि कितने प्रोटॉन पाए जाएंगे न्यूक्लियस में, how many protons found in the nucleus, how many protons found in the nucleus. ये आपका न्यूमेरिकल है छोटा सा। चलिए एटॉमिक नंबर हो गया सिक्स। अगर एटॉमिक नंबर सिक्स है दैट मींस इसमें जो इलेक्ट्रॉन का नंबर है, इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, सिक्स हो जाएंगे। इलेक्ट्रॉन सिक्स हो गए। और अगर एटॉमिक मास बारह है तो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन कितने हो गए, बारह हो गए। और इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन इक्वल पाए जाते हैं, प्रोटॉन इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो इलेक्ट्रॉन छह हैं तो प्रोटॉन भी छह होंगे, तो six plus n equal to twelve, तो एन इक्वल टू कितना हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। तो इसमें न्यूट्रॉन भी सिक्स होंगे और प्रोटॉन भी सिक्स होंगे, तो A is the answer six, A is the answer six. चलिए बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन इसमें और आता है, वो पूछा गया है सोडियम से कि सोडियम का जो एटॉमिक नंबर है ये ग्यारह है। What is the atomic number? Atomic number जो है इसका ग्यारह है, एटॉमिक नंबर ग्यारह है। और पूछा गया इसका एटॉमिक मास कितना है, वो तेईस है। एटॉमिक मास कितना है बेटा, तेईस है। अब पूछा गया है कि कितने प्रोटॉन पाए जाएंगे इसमें, how many protons in the nucleus of carbon. चलिए इसका जल्दी से बता दीजिए आप लोग, जल्दी से बता दीजिए इसका। चीता हो आप लोग, चीता सबसे तेज दौड़ता है और शिकार को एक बार अगर दबोच लिया तो छोड़ेगा नहीं, जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं। चलो बारह आंसर आया, बढ़िया बात, एटॉमिक नंबर ग्यारह हो गया। <laughs> बारह बारह बारह। बेटा क्या पूछा गया है, how many there protons, proton कितने होंगे इसमें, दिए रहो आंसर आप लोग, बारह दिए रहो, बारह बारह बारह, लगाए रहो लगाए रहो लगाए रहो, दिमाग यूज मत करना है, दिमाग यूज मत करना, और बारह बारह करके जितनी बार आंसर मत दिया करो। क्या बात है, क्या बात है, मजा आ गया, मजा आ गया आप लोगों का आंसर देख के मुझे मजा आ गया। वाह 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 वाह। चलिए, how many protons protons in the sodium, चलिए बताइए फटाफट। बारह वालों को आंसर दे लेने दो पहले, बारह वालों को आंसर दे लेने दो पहले।
चलो अब आ जाएं। देखो बच्चा, होता है कि एटॉमिक नंबर 11 है, जिसका मतलब क्या है, इलेक्ट्रॉन इसमें 11 है, इलेक्ट्रॉन जो है वो 11 है। जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं इतने ही नंबर में क्या होंगे, प्रोटॉन होंगे। तो जब इलेक्ट्रॉन 11 है तो प्रोटॉन कितने हो जाएंगे, प्रोटॉन भी 11 हो जाएंगे। सवाल तो यहीं खत्म हो गया था, इसकी जरूरत ही नहीं थी, इसकी जरूरत ही नहीं थी, यहीं से सवाल खत्म हो गया था। लेकिन अगर पूछा जाए आपसे कि इसमें न्यूट्रॉन कितने होंगे, तो न्यूट्रॉन जो हो जाएंगे वो तेईस माइनस तेईस माइनस ग्यारह, बारह न्यूट्रॉन होंगे। तो न्यूट्रॉन जो होंगे वो 12 होंगे, प्रोटॉन जो होंगे वो 11 होंगे, इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो 11 होंगे इसमें, ठीक है। तो 12 वाले सावधान हो जाइए। चलो आगे बढ़ते हैं। The question is which variety of coal contains recognizable traces of the original plant material? कौन सी वैरायटी है कोयले की जिसमें ओरिजिनल प्लांट जो मटेरियल होता है ये देखने को मिलता है, हमें इसके ट्रेसेस मिलते हैं, एंथ्रेसाइट, लिग्नाइट, पीट और द बिटुमिनस। तो देखो बच्चा, अगर एंथ्रेसाइट की बात करें तो एंथ्रेसाइट में 90% कार्बन होता है, लेकिन 90% कार्बन के साथ साथ में इसका जो मॉइस्चर होता है या और अदर एलिमेंट होते हैं ये खत्म हो जाते हैं, तो इससे ट्रेस मिलना ट्रेस मिलना आसान नहीं होता है। जो इसके ट्रेस मिलते हैं ओरिजिनल प्लांट की या कहाँ से ये ओरिजिनेट हुआ, ये मिलता है पीट में। तो पीट में कम मात्रा में कार्बन होता है, लेकिन इसके साथ साथ में मॉइस्चर होता है और अधिक और अदर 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 कंटेंट भी होते हैं, इसलिए आंसर होगा इसका पीट। यहाँ पे भी आप लोग एंथ्रेसाइट लगा रहे होंगे, मुझे पता है, ये बेस्ट क्वालिटी है, इसमें कोल सी ज़्यादा कार्बन ज़्यादा पाया जाएगा, लेकिन पीट जो होता है पीट से मिलते हैं आपके ओरिजिनल ट्रेसेस। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर सी। सारे गलत हैं, सारे लोग गलत हैं, यहाँ पर सारे लोग गलत हैं, मुझे देख के बड़ा अच्छा लग रहा है ये। पीट इज द आंसर. चलो आगे बढ़े। The question is the pH of human blood is between, human blood या जो इंसान का ब्लड होता है इसका पीएच कितना होता है, pH of human blood, pH of human blood जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए बेटा। चलो आंसर आ गया आप लोगों के सेवन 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 नहीं होता है। रिंकू चौधरी जी आप सेवन दे रही हैं, सेवन नहीं होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बच्चा कि the pH of the human blood is between, तो ह्यूमन ब्लड का जो पीएच होता है ये कितना होगा, जल्दी से बताइए।
चलिए इसका जो ब्लड होगा बेटा ये होगा 7.5 से लेके 8 तक, 7.5 नहीं होगा, 7.35 से होता है, 7.35 से 8 तक होता है। और नेचर कैसा होता है इसका, नेचर हो जाएगा बेसिक। अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि what is the nature of nature of human blood, तो हो जाएगा बेसिक। पीएच पूछी जाए तो हो जाएगी वो 7.35 से 8 के आसपास, 7 नहीं होगा। अगर यहीं से क्वेश्चन आपसे पूछा जाए ना ना 6.5 नहीं होगा, कैप्टन अग्नि, कैप्टन अग्नि आप 6.5 दे रहे हैं ना, 6.5 का मतलब हो गया एसिडिक। ब्लड हमारा एसिडिक नहीं होता है, ब्लड इज द बेसिक होता है, क्षारीय होता है ब्लड, ब्लड क्षारीय होता है, अम्लीय नहीं होता है। ब्लड अम्लीय हो जाएगा तो नसें गलने लगेंगे आपकी, नसें गल जाएंगी, गुर्दे गल जाएंगे, लीवर गल जाएगा, दिल गल जाएगा, सारे सारी जो चीजें हैं वो गल जाएंगी। अगर ब्लड आपका एसिडिक हो गया तो ब्लड होता है बेसिक, जिसकी पीएच होती है 7.5 से 8, ठीक है। एक एक वो आता है सीरियल आता है हप्पू सिंह, हप्पू सिंह या भाभी जी घर पे हैं, उसमें बोलता है नहीं गुर्दे जल गए, तो वो गुर्दे जल जाएंगे इसमें अगर आपका जो पीएच है वो सात से कम हो गई तो। ये तो हो गया आपका ब्लड। इसके अलावा वाटर का पूछते हैं पानी की पीएच कितनी है, पानी के अलावा अलावा पूछते हैं यूरिन की पीएच कितनी होती है, यूरिन की पीएच कितनी होती है। इसके अलावा पूछते हैं जो मिल्क है, मिल्क या दूध है, इसकी पीएच कितनी होती है। तो दो पूछे जाते हैं, ये तीन और पूछे जाते हैं यहाँ पे, वाटर, वाटर, वाटर के अलावा यूरिन, यूरिन के अलावा मिल्क पूछा जाता है। तो वाटर का तो पीएच हो गया बच्चा, वाटर जो होता है वाटर का पीएच हो गया सेवन, वाटर का पीएच होता है सेवन, वाटर जो होगा वो बेसिक होगा। अगर यहाँ पे मिल्क की बात की जाए तो मिल्क का पीएच होता है six point five to, six point five to seven होता है, स्लाइटली एसिडिक होता है, मिल्क जो है वो स्लाइटली एसिडिक होता है। अगर यहीं पे यूरिन की बात की जाए तो यूरिन की जो पीएच होती है वो होती है बच्चा सिक्स से लेकर सेवन के आसपास, सिक्स टू सेवन होती है यूरिन की pH, six to seven, six to seven, six to seven, छह से सात के बीच में होती है यूरिन की पीएच। और मिल्क की बस थोड़ी सी ज्यादा होती है, सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन के बीच में होती है। तो अब सवाल ये भी बनता है यहां से कि यूरिन की जो पीएच है ये जो छह जा रही है, क्योंकि पानी जो हम पीते हैं, पानी पीते हैं, पानी जो पीते हैं इसका पीएच तो सात है, अब लेकिन जो यूरिन निकलती है इसकी जो पीएच है वो छह से सात के बीच में है। क्या ऐसे फैक्टर हैं जिसकी वजह से यूरिन एसिडिक हो जाती है? तो एसिडिक होती है, अमोनिया बनता है हमारे पेट में, फिर यूरिक एसिड बनता है, तो उस यूरिक एसिड की वजह से, यूरिक एसिड की वजह से, यूरिक एसिड की वजह से हमारी यूरिन का जो पीएच है वो गिर जाता है पानी के मुकाबले और छह से सात के बीच में पहुंच जाता है, छह से सात के बीच में पहुंच जाता है। इसी वजह से जो रीजन होता है कि अगर यूरिक एसिड आपका बढ़ गया तो यूरिक एसिड बढ़ने के बाद जोड़ों का दर्द शुरू हो जाता है, सिर दर्द शुरू हो जाता है, बॉडी में घबराहट होने लगती है और अजीब अजीब से इनडाइजेशन वगैरह होने लगता है। अगर ये यूरिक एसिड बॉडी में बढ़ गया, दैट मीन्स आपकी बॉडी में एसिड की मात्रा बढ़ चुकी है। तो जो घुटने खराब होते हैं लोगों के, जोड़ों में दर्द होता है, क्यों होता है? क्योंकि एरिक यूरिक एसिड बढ़ जाता है। अगर किसी भी आज की एज में, अगर हमारी तुम्हारी एज में किसी को भी अगर घुटनों का दर्द या हड्डियों का दर्द या बदन दर्द, सिर दर्द हमेशा रहता हो तो एक बार अपना यूरिक एसिड जरूर चेक करा लीजिएगा। और जो पानी पीते हैं, पानी पीते हैं उसकी टीडीएस वैल्यू, टीडीएस यानी कि पानी में कितनी मात्रा में अदर एलिमेंट पाए जाते हैं, नहीं पाए जाते हैं, कितना गंदा है कितना साफ है, वो टीडीएस से नापते हैं, तो उसका टीडीएस चेक करवा लीजिएगा पानी का, उसके बाद ही पानी पीना शुरू करिएगा, ठीक है। चलो The next question is which of the following is used as a filler in tyre of rubber. जो रबर के जो टायर होते हैं इसमें जो फिलर लगाया जाता है वो किस चीज का बना होता है? ऑप्शन आपके सामने है कार्बन ब्लैक, कोल, कोक और द ग्रेफाइट। इनमें से कौन सी चीज? टायर, टायर जो होता है रबड़ के टायर, इसमें फिलर के रूप में जो काम किया जाता है उसमें बनाया जाता है कार्बन ब्लैक। कार्बन ब्लैक भरा जाता है इसमें, carbon black is the answer. चलिए चलिए कौन पूछ रहा है यहाँ पे क्वेश्चन किसी का आया है कि सर से पूछो स्पर्म का पीएच। ठीक है, स्पर्म का पीएच बताते हैं, उसमें बताने वाली बात क्या है। आप लोग इन सब बातों पर इतना ज्यादा ओवर एक्ट क्यों कर जाते हैं, आई डोंट नो। स्पर्म जो होता है, स्पर्म का जो पीएच होता है ये 7.2 से 8 के आसपास होता है, 7.2 से 8 के आसपास होता है, अल्कलाइन होता है, बेसिक मीडियम होता है, क्षारीय होता है स्पर्म। ठीक है, चलो स्पर्म सेल्स का पीएच। ठीक, which of the following is alloy is used in the making magnet. Magnet जो होती है, मैग्नेट में कौन सा अलॉय यूज किया जाता है? और ड्यूरेलियम, स्टेनलेस स्टील, एल्निको और द और द और द मैग्नेलियम, इनमें से कौन सा यूज होता है अलॉय उसमें मैग्नेट बनाने में? तो मैग्नेट में बनाने में यूज होता है एल्निको। एल्निको, एल्निको जो होता है aluminium, nickel and the cobalt, इसका अलॉय होता है जिसकी मैग्नेट बनाई जाती है। तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे एल्निको। ठीक है बच्चा, C is the answer, C is the answer. Next question आपके सामने ये है, which of the following is the main nitrogenous waste in the humans. Humans में जो यूरिन में जो वेस्ट निकलता है ये कौन सा होता है? अमोनिया, यूरिया, यूरिक एसिड और द अमोनियम नाइट्रेट, इनमें से कौन? तो जो यूरिन है या उसका जो नाइट्रोजनस वेस्ट होता है ये होता है यूरिक एसिड होता है, यूरिक एसिड। और यूरिक एसिड की खासियत होती है कि यूरिक एसिड बहुत टाइम तक ये यूरिक एसिड नहीं बना रहता है। ये यूरिक एसिड चार से पांच घंटे के बाद, चार से पांच घंटे के बाद ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें? अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है चार से पांच घंटे के बाद। तो जो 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 यूरिन होती है, यूरिन में तीन चार घंटे के बाद अगर वो यूरिन पड़ी रहती है ऐसी खुले में, तो यूरिन में स्मेल आने लगती है। वो स्मेल किस वजह से आती है? वो अमोनिया की वजह से आती है। यूरिक एसिड में स्मेल नहीं रहती है, हल्की फुल्की रहती है, लेकिन अगर बॉडी में अमोनिया की मात्रा ज़्यादा है, अगर किसी की यूरिन से स्मेल आती है तो दैट मीन्स उसकी उसकी यूरिन में प्रॉब्लम है और अमोनिया का कंटेंट बढ़ चुका है, जिससे उसकी बॉडी में टॉक्सिसिटी बढ़ चुकी है। वो जल्दी से जल्दी जाके अपना चेकअप कराए। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the petroleum wax. निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम मोम है? बीज बीज वैक्स, कारानोवा वैक्स या पैराफिन वैक्स या जजोबा वैक्स, इनमें से कौन सा वैक्स है पेट्रोलियम का? कि पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट होता है, जो क्रूड ऑयल होता है, इसमें से पेट्रोल, डीजल, केरोसिन निकालने के बाद इसमें वैक्स बचता है, जेल बचता है, जिसको पेट्रोलियम जेली प्रोडक्ट बनाए जाते हैं, और उस वैक्स का जो नाम होता है उसको बोलते हैं हम लोग पैराफिन वैक्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पैराफिन वैक्स या पैराफिन मोम बोला जाता है इसको। और जो मधुमक्खी का छत्ता होता है, मधुमक्खी के छत्ते में जिससे शहद निकाला जाता है, वहां से भी मोम निकाला जाता है, उस मोम को बोलते हैं बीज वैक्स बोलते हैं। बाकी एक दो पेड़ हैं, पेड़ों से भी वैक्स निकलता है, वो पेड़ अलग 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 पेड़ के अलग अलग वैक्स निकलते हैं। मेनली दो आपके यूज के हैं, बीज वैक्स और द पैराफिन वैक्स। ये यूज होता है कई सारे मेडिकल पर्पजेज में यूज होता है बीज वैक्स। इसके अलावा जो पैराफिन वैक्स होता है ये यूज होता है मोमबत्ती बनाने में। मोमबत्ती मोमबत्ती की बात की जाए, अगर कभी भी सवाल आपके सामने आए कि मोमबत्ती बनाई जाती है किस वैक्स से, तो ये बनाई जाती है पैराफिन पैराफिन वैक्स से, जो कि पेट्रोलियम पेट्रोलियम के बाद निकलता है, जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट से निकलता है, तो ये पैराफिन वैक्स से जिससे मोमबत्ती बनाई जाती है। अगर पूछा जाए आपसे कि वैसलीन वगैरह या कई सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं, मेकअप के प्रोडक्ट हैं, वो सारे किसके बनते हैं, उसमें यूज होता है ये, तो वो कौन सा होता है? पैराफिन वैक्स यूज होता है। आजकल मामाअर्थ वाले या और भी कई अदर साइट्स हैं, ये बोलती हैं कि हम पेट्रोलियम प्रोडक्ट नहीं यूज करते हैं, हम ये यूज करते हैं, तो अलग अलग ऑर्गेनिक साइट आ चुकी हैं, तो उनके रेट भी ज़्यादा होते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। Which is the purest form of iron? लोहे का सबसे शुद्ध रूप कौन सा है? लोहे का सबसे शुद्ध रूप जिसमें कार्बन का कंटेंट सबसे कम पाया जाता है। तो यहाँ पे स्टील है, steel, cast iron, pig iron, wrought iron, इनमें से कौन सा कौन सा होता है? What is the purest form of iron? तो आयरन की जो प्योरेस्ट फॉर्म होगी वो होती है रॉट आयरन, गड़ा लोहा जिसको बोलते हैं। This is the purest form of iron, ये नोट करके रखिएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़े। Among the following iron ores the highest percentage of iron content is found in, मतलब जो लोहे की अलग अलग टाइप की आप जो अलग अलग टाइप का लोहा पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, इसमें कौन से टाइप में सबसे ज्यादा लोहा पाया जाता है? जैसे अभी आपने देखा था कि कार्बन पाया जा रहा था सबसे ज्यादा, उसमें एंथ्रेसाइट में पाया जा रहा था। अभी आपसे पूछा जा रहा है कि यहाँ पे हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट, इनमें से किस में पाया जाएगा सबसे ज्यादा लोहे का तत्व? चलिए, लोहे का तत्व सबसे ज्यादा किसमें पाया जाएगा, जल्दी से बताओ। हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोटाइट या नन ऑफ these? Answer होगा हेमेटाइट। हेमेटाइट में सबसे ज्यादा लोहा पाया जाता है। ठीक है, एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि German silver is an alloy of, German silver किसकी मिश्र धातु है? कॉपर, निकल और the silver, silver copper and the aluminium, zinc copper and the nickel, zinc silver and the copper. ये जो जर्मन सिल्वर है ना, ये इतना अच्छा अलॉय है, ये जब हिटलर का टाइम था वहाँ पर, तो जो वहाँ की गाड़ियाँ बनती हैं, आपने देखा होगा, कभी भी देखा नहीं होगा, वैसे सबने नहीं देखा होगा। आप ये एक स्टडी है कि जो इंडिया में गाड़ियाँ बनती हैं ना, इंडिया में जो गाड़ियाँ बनती हैं, कार बनती हैं, इसमें अगर ढंग से आप घूंसा मार दीजिए ना ऐसे करके, या धोख लगा के खड़े हो जाइए, तो गाड़ियाँ पिचक जाती हैं। ऐसा लगता है कि पतली सी चादर यूज की गई है। लेकिन जो महंगी गाड़ियाँ होती हैं, खासकर जो जर्मन गाड़ियाँ होती हैं, उनकी जो जो सीट यूज होती है वो इतनी बढ़िया सीट होती है कि वो पिचकती नहीं है जल्दी, ठीक है। तो ये कमाल है। इंडिया का जो गाड़ियाँ हैं उनको तो आप जानते हैं कि एक नैनो चली थी, नैनो चलाई थी, वो पता लगा उसका अगर एक्सीडेंट हो जाए तो आदमी बचे ही ना उसमें, ठीक। Zinc, copper and the nickel, ठीक है, सही आंसर आप लोगों का zinc, copper and the nickel. ये पाया जाता है किसमें? जर्मन सिल्वर में पाया जाता है। कभी भी अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि इसमें सिल्वर पाया जाएगा या नहीं पाया जाएगा, तो जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं पाई जाती है। ऐसा मत करिएगा कि सिल्वर पाई जाती है इसलिए इसका नाम जर्मन सिल्वर रख दिया, ठीक है। चलो द नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहां से बनता है, which of the following is not present in German silver. इनमें से कौन सी चीज जर्मन सिल्वर में नहीं पाई जाती है, यह भी क्वेश्चन आपका बनता है। कॉपर, निकल, सिल्वर और द जिंक. आसान हो गया अब तो, अब तो आपको पता है कि जर्मन सिल्वर किसकी बनती है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका क्या, आंसर हो जाएगा सिल्वर, ये आपके नहीं पाई जाएगी, ठीक है, सिल्वर ये नहीं पाई जाएगी। तो ये आज हम केमिस्ट्री को रिवाइज करने के बाद मंडे से आपका साढ़े पाँच बजे मैं फिर से बता देता हूँ, फाइव थर्टी पे आपका जो लूसेंट की सीरीज पॉज हुई थी वो लूसेंट की सीरीज फिर से स्टार्ट हो रही है साढ़े पाँच बजे। डेली का टाइम आपका रहेगा, ऐसा नहीं होगा तीन दिन क्लासें चलेंगी, छः के छः दिन आपकी क्लास चलेगी साढ़े पाँच बजे। ये टाइमिंग आप नोट कर लीजिएगा डेली के लिए, ठीक है। अगला question, the first metal used by a man was. इंसानों के द्वारा, मैंस के द्वारा जो सबसे पहले या सबसे पहला मेटल जो यूज किया गया वो इनमें से कौन सा था, कौन सा था? कॉपर, सिल्वर, कांस्य, ब्रास। एक ऑप्शन और दे देता हूं, ई आयरन, ई दे देता हूं इसमें ऑप्शन आयरन दे देता हूं, आयरन। इनमें से कौन सा मेटल सबसे पहले मानवों के द्वारा यूज किया गया? चलिए जल्दी से बताइए, कौन सा मेटल सबसे पहले इंसानों के द्वारा यूज किया गया? तो इंसानों के द्वारा जो सबसे पहला मेटल जो यूज किया गया है वो है कौन सा? कॉपर है। सबसे पहले यूज किया गया वो कॉपर यूज किया गया, कॉपर, कॉपर यूज किया गया सबसे पहले, कॉपर यूज किया गया। देखो यार आप लोग ना ब्रॉन्ज, इसमें ब्रॉन्ज लगाया होगा, मुझे पता है सबने ब्रॉन्ज लगाया होगा, इसमें कोई बात नहीं, आप लोगों की गलती नहीं है। बचपन से हम यही पढ़ते चले आ रहे हैं कि ब्रॉन्ज एज पढ़ा हमने, फिर आपने स्टोन एज पढ़ा, कोई गलती आपकी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तब नोट कर लीजिए आप लोग, लगभग सतासी सौ बीसी, एट्टी सेवन हंड्रेड बीसी के आसपास ये यूज हुआ, कॉपर, कॉपर यूज हुआ। अगर यहाँ पे बात करी जाए ब्रॉन्ज की बात की जाए, ब्रॉन्ज आप लोग जो आंसर लगा रहे हैं, ब्रॉन्ज यूज हुआ करीब 5000 बीसी के आसपास, 5000 बीसी के आसपास से ब्रॉन्ज यूज होना शुरू हुआ। अगर आयरन की बात की जाए तो आयरन यूज होता है आपका ऋग्वैदिक काल के बाद, जो उत्तर वैदिक काल होता है, लेटर वैदिक पीरियड, यानी कि 1000 बीसी के बाद, 1000 बीसी के बाद ये यूज होना होता है, शुरू होता है, आयरन यूज होता है। तो ये आप नोट कर लीजिएगा यहाँ से, this is the history. Copper, copper is the right, copper सबसे पहले यूज हुआ 8700 बीसी के अराउंड, और 5000 बीसी के अराउंड ब्रॉन्ज स्टार्ट होना शुरू किया यूज, और आयरन जो है वो 1000 बीसी के बाद शुरू हुआ, उत्तर वैदिक काल में, ऋग्वैदिक काल के बाद में शुरू हुआ ये, ठीक है। चलिए, a polymer substance use to make parachute, parachute बनाने के लिए कौन सा पॉलीमर यूज किया जाता है? सर सिक्स की, सिक्स की क्लास आप लोग ना, सिक्स मतलब क्या है? अच्छा छह की छह क्लास, हाँ साढ़े पाँच बजे छह की छह क्लास मैं ही लूंगा। लूसेंट वाली सीरीज जो है वो खत्म करानी भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसमें पाँच हज़ार छह हज़ार क्वेश्चन कराने के बाद बचेगा नहीं कोई क्वेश्चन, रिपीटेड, सब रिपीटेड होंगे। चलिए, रेयॉन, विस्कोस, कॉटन या टेरिलिन, इनमें से किसका बनाया जाता है? पैरासूट, पैरासूट, पैरासूट बनाने के लिए यूज होता है ना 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 ना, रेयॉन नहीं यूज होता है। रेयॉन, रेयॉन, टेरिलिन, अरे यार टेरिलिन की तो साड़ियां बनती हैं यार, आप लोग टेरिलिन लगा रहे हो, टेरिलिन की साड़ियां बनती हैं, साड़ी बनती हैं, कपड़े बनते हैं टेरिलिन के, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए, आप लोगों को टाइम दे रहा हूं मैं। चलिए चलिए देखो यार, रेयॉन, अब विस्कोस, एकदम विस्कोस आपका सही आंसर। देखो रेयॉन जो हो गया, रेयॉन, रेयॉन भी एक कपड़े की क्वालिटी है, टेरिलिन ये भी एक कपड़े की क्वालिटी है, विस्कोस ये भी कपड़े की क्वालिटी है, कॉटन ये भी कपड़े की क्वालिटी है। चारों के चारों ये जो क्वालिटी दे रखी है, नाम दे रखे हैं, चारों के चारों कपड़े की ही क्वालिटी है, जिसमें रेयॉन और टेरिलिन जो ब्लाउज वगैरह बनते हैं, ब्लाउज साड़ियां ये सब बनते हैं, ये बनाए जाते हैं किसके, रेयॉन और टेरिलिन के बनाए जाते हैं। कॉटन की भी अब तो आने लगी हैं साड़ियां, पहले रेयॉन और टेरिलिन की बनाई जाती थी, लेकिन जो सख्त कपड़े होते हैं, सख्त जैसे छाता वगैरह हो गया, छाता हो गया या मान लीजिए पैरासूट वगैरह हो गया, ये सब कपड़े विस्कोस के बनाए जाते हैं। कॉटन के भी कपड़े बनते हैं, शर्टें वगैरह साड़ियाँ अब तो सब बनने लगी कॉटन की, तो कॉटन का यूज भी होता है, ठीक है। चारों आपकी कपड़े की प्रजातियां हैं, ठीक है। चलिए, गुरु पूर्णिमा की हार्दिक शुभकामनाएं, thank you online study ji. Drinking soda, पीने का जो पानी है, पीने का सोडा जो है वो कैसा होता है? क्षारीय होता है, अम्लीय होता है, न्यूट्रल होता है या ऑक्सीडेंट होता है, जो सोडा पीते हैं हम लोग। अच्छा, पीडीएफ में आंसर भी दिया करें, ठीक है, आंसर दे देंगे, लेकिन सोल्यूशन के लिए आपको क्लास करनी पड़ेगी प्रिंस।
अल्कलीन, एसिडिक, न्यूट्रल और द ऑक्सीडेंट, इनमें से कौन सा मीडियम होता है सोडे का? सोडा पीते हैं लोग, सोडा कोल्ड ड्रिंक के साथ, कोल्ड ड्रिंक में भी यूज होता है सोडा, कुछ लोग और जगह पे भी यूज करते हैं सोडा, ड्रिंकिंग सोडा। उदासीन नहीं होता यार, उदासीन नहीं होता है। आंसर दिया पारुल शुक्ला ने, बी दिया है, उदासीन नहीं होगा, एसिडिक होता है। Drinking soda, drinking soda is acidic, acidic होता है, स्लाइटली एसिडिक होता है, स्लाइटली एसिडिक। कभी अगर सोडा आपके पास हो और इस सोडा से आप घर की फर्श साफ करिएगा, मैं कर चुका हूं एक बार, तो घर की फर्श है ना बहुत बढ़िया साफ होती है सोडे से, ठीक है। चलो, the heat resistant variety of glass is, कांच की जो गर्मी गर्मी प्रतिरोधी किस्म है वो कौन सी ग्लास में पाई जाती है? Pyrex glass, hard glass, flint glass या none of these. Heat resistant variety, heat resistant variety किसमें पाई जाती है? जल्दी से बताइए, ग्लास के टाइप हैं। चलिए जल्दी से बताइए बच्चा। हीट रेजिस्टेंस फ्लिंट नहीं होगा, फ्लिंट नहीं होगा बेटा, पायरेक्स होगा। जो आपका नहीं, हीट रेजिस्टेंट जो वैरायटी होती है फ्लिंट ग्लासेस होते हैं, सॉरी फ्लिंट ग्लासेस होते हैं। चकमक जो कांच होती है ये हीट रेजिस्टेंट वैरायटी होती है, किसमें पाई जाती है? फ्लिंट ग्लास में पाई जाती है। और ये ग्लास यूज किए जाते हैं फ्लिंट ग्लासेस, आप खिड़कियों में भी यूज होते हैं और भी जगह भी यूज होते हैं जहाँ पे हीट जो है वो ट्रांसफर ना हो पाए, तो यहाँ पे हो जाएगा फ्लिंट ग्लासेस होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ये, which of the following is a super cooled liquid. इनमें से कौन सा एक सुपर कूल्ड लिक्विड है? आइसक्रीम, टेफ्लॉन, ग्लास और द मरकरी। तो ग्लास को सुपर कूल्ड लिक्विड बोला जाता है, ग्लास, ठीक। एक सवाल आता है, एनसीईआरटी में भी दे रखा है, कई बार पूछा भी जाता है कि जो खिड़कियां होती हैं, विंडोज में जो ग्लास लगी होती है, गर्मियों के टाइम पर धीरे धीरे जब टाइम बीतता है तो ऊपर की साइड पतली हो जाती है, नीचे की साइड ये इनकी कांच जो है वो मोटी हो जाती है। ये क्यों होती है? क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने की वजह से जो ग्लास है वो क्या होता है, धीरे से नीचे आता है, हल्का सा पिघल के नीचे आता है, लेकिन ऐसे नहीं पिघलता है कि आपको दिख जाएगा, बहने लगेगा, बहुत कम मात्रा में पिघलता है, जिस वजह से नीचे की साइड जो खिड़कियां होती हैं वो मोटी हो जाती हैं, ऊपर वाला जो ग्लास होता है वो पतला हो जाता है। तो आंसर हो जाएगा आपका सी, ग्लास, ठीक है। चलो अगला आगे क्वेश्चन बढ़े, पांच मिनट बचे हमारे पास। Percentage of the lead in the lead pencil, lead pencil में लेड का परसेंटेज कितना होता है? जीरो, इकतीस से छियासठ, चालीस और अस्सी। कितना परसेंट होता है लेड पेंसिल में लेड? लेड पेंसिल में लेड कितने परसेंट होता है? Zero percent, thirty one to sixty six percent और दी फोर्टी परसेंट और दी एटी परसेंट। तो लेड पेंसिल में, लेड पेंसिल में लेड होती ही नहीं है। लेड पेंसिल जो होती है वो बनाई जाती है ग्रेफाइट की, ग्रेफाइट और ग्रेफाइट और क्ले, क्ले यानी कि मिट्टी, ग्रेफाइट और क्ले को मिला के बनती है कौन सी? लेड पेंसिल, जिसमें परसेंटेज होगी वो जीरो होगी। कितनी होती है? जीरो परसेंटेज होती है, zero. A is the answer, zero percent होगी बेटा। लेड में, लेड पेंसिल में लेड होती नहीं है।
चलिए, दो खट्टा टेस्ट होता है कोका कोला का। Coca Cola, sour taste of the Coca Cola is due to the presence of, ऐसी कौन सी चीज पाई जाती है कोका कोला में जिसकी वजह से उसका टेस्ट हल्का सा खट्टा लगता है, हल्का सा टेस्ट खट्टा लगता है किस वजह से? उसमें एक एसिड पाया जाता है, उस एसिड का नाम होता है फॉस्फोरिक एसिड। फॉस्फोरिक एसिड की वजह से जो कोका कोला वगैरह है इनका टेस्ट है हल्का सा खट्टा लगता है, तो हो जाएगा फॉस्फोरिक एसिड। एक सवाल और बनता है कोल्ड ड्रिंक से कि कौन सी गैस इसमें भरी जाती है under the high pressure. High pressure वो होती है कार्बन डाइऑक्साइड, CO2 भरी जाती है, जिसमें एकदम टप से आवाज आती है जब खोलते हैं बोतल तब, ठीक है। चलो, the acid rain destroys vegetations because it contains, अम्लीय वर्षा वनस्पतियों को नष्ट कर देती है क्योंकि इसमें पाया जाता है, इसमें ऑक्साइड पाया जाता है। वो कौन सा ऑक्साइड होता है जो पाया जाता है इसमें जिसकी वजह से एसिड रेन वेजिटेशंस को डिस्ट्रॉय करती हैं? संगमरमर वगैरह की जो चीज़ें हैं जैसे ताजमहल को डिस्ट्रॉय कर रही हैं, ये भी एसिड रेन है, डिस्ट्रॉय कर रही है। इसमें कौन सी चीज़ होती है? तो सल्फ्यूरिक एसिड पाया जाता है उसमें, सल्फ्यूरिक एसिड। इसकी वजह से जो वेजिटेशन है, वनस्पतियां हैं, इसको नुकसान पहुंचता है। इसके साथ साथ में, इसके साथ साथ में जितने भी मार्बल की बिल्डिंग्स बनी हुई हैं, मार्बल मार्बल खासकर संगमरमर का जो ताजमहल बना हुआ है उसको नुकसान पहुंचा रही है एसिड रेन, जिसका कलर पीला हो रहा है, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड होता है, सल्फ्यूरिक एसिड की वजह से वनस्पतियों को नुकसान पहुंचता है। चलो आगे बढ़े। The substance most commonly used as a food preservative, खाद्य परिरक्षक के रूप में सबसे अधिक प्रयोग किए जाने वाला पदार्थ कौन सा है? Sodium carbonate, tartaric acid, acetic acid, sodium salt of benzo benzo benzoic acid. खाने को खाने को बहुत टाइम तक रोकने के लिए ये सॉल्ट यूज किया जाता है। जब समुद्र से मछलियां पकड़ी जाती हैं या मीट वगैरह जब प्रिजर्व की जाती है या और भी सामान प्रिजर्व किए जाते हैं खाने के, तो उसमें नमक यूज किया जाता है। Sodium salt of benzoic acid ये यूज होता है, जिसकी वजह से खाना लंबे समय तक जो खाने वाली चीज़ें हैं ये चल पाती हैं, ठीक है बात। चलो आगे बढ़े। What material is use to make electrical heater coil? Electrical heater coil को बनाने के लिए कौन सा मेटल यूज होता है? कॉपर, आयरन, सिल्वर और द नाइक्रोम। तो हीटर बनाने के लिए, इलेक्ट्रिक हीटर के लिए कॉइल में जो यूज होता है वो है निक्रोम। और अगर बल्ब की बात की जाए, बल्ब में कौन सा यूज होता है, तो आ जाएगा ये टंगस्टन यूज होता है, टंगस्टन, ठीक है, ये बल्ब में यूज होता है। और निक्रोम यूज होता है हीटर में। हीटर में कभी भी आप लोग आप लोग टंगस्टन लगा के मत चले आइएगा, tungsten is in the bulb. और हीटर में यूज होगा कौन सा? निक्रोम। चलो, the polymer used in making plastic crockery, plastic की क्रॉकरी बनाने के लिए कौन सा पॉलीमर का यूज होता है? डेक्रॉन, नाइलॉन, बैकेलाइट और द मेलेमाइन। इनमें से कौन सी पॉलीमर यूज होता है प्लास्टिक की क्रॉकरी बनाने के लिए? तो प्लास्टिक की जो क्रॉकरी है इनको बनाने के लिए जो यूज होता है पॉलीमर, उस पॉलीमर को बोलते हैं मेलामाइन। मेलामाइन यूज होता है, मेलामाइन यूज होता है, ठीक है। बाकी आप नायलॉन तो पढ़ ही चुके हैं, नायलॉन किसमें यूज होता है? ब्रश वगैरह बनाने में नायलॉन का यूज किया जाता है, नायलॉन वगैरह ब्रश वगैरह बनाने में यूज होते हैं, ब्रश वगैरह बनाने में, ठीक है। चलो आगे, The percentage of the carbon in steel ranges from, steel में कार्बन का कितना परसेंट होता है? 0.1 टू 1.5, 1.5 टू 3, 3 टू 4, 4 टू 6, कितने परसेंट कार्बन अवेलेबल होता है स्टील में? क्योंकि स्टील में स्टील में जंग नहीं लगती है, स्टील में रस्टिंग नहीं होती है और स्टील काफ़ी चमकदार लगती है। ऐसा लगता है कि उसको साफ कर दिया गया बहुत ज़्यादा। वो इस वजह से लगता है क्योंकि उसके अंदर कार्बन की मात्रा बहुत कम होती है, जो कि परसेंटेज पाई जाती है 0.1 से 0.1 से 1.5। ठीक है बात। Gun powder consist of a mixture of, gun powder जो होता है जिसका यूज पहले किया था बाबर ने, बाबर ने अपने युद्ध में यूज किया था गन पाउडर का। तो ये गन पाउडर किसका मिक्सचर होता है? Salt and the TNT, TNT and the charcoal, nit nitre nitrate sulphur and the charcoal, sulphur sand and the charcoal. इनमें से कौन सी चीज होती है गन पाउडर में? गन पाउडर में कौन सी चीज मिली होती है? ठीक, इसमें होती है nitrate sulphur and the charcoal, nitrate sulphur और दी चारकोल मिलाई जाती है गन पाउडर में। ठीक है, जो गांव के लोग होंगे, खासकर यूपी बिहार वाले जो लोग होंगे, पहले क्या करता था, एक मशीन चलती थी दिवाली के टाइम पे ऐसी, उसमें सामान भर के कुछ दो दो पाउडर को मिला के ऐसे दगाते थे उसको दिवाली में, तो बहुत तेजी से आवाज आती थी। और जो गोला बम बनते थे ना, दीवार पे मारो एकदम सुतली बम जिसको बोलते हैं, सुतली बम, सुतली बम या गोला बम, दीवार के मारो एकदम से धड़ाक से आवाज आती है, उसमें भी ये गन पाउडर मिलाया जाता था। और गन पाउडर में इसको आम भाषा में बोलते हैं गंधक, गंधक और पोटास, गंधक और पोटास भी बोला जाता है आम भाषा में। ठीक है, कभी जाएंगे आप खरीदने तो गंधक पोटास आपको अलग अलग मिलेगी, एक साथ नहीं मिलेगी। लेकिन अगर एक साथ मिला के इनको, अगर कहीं पे भी इसको जरा सा भी प्रेशर पड़ा, फोर्स पड़ा, तो ये क्या कर जाएंगे, ब्लास्ट कर जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। Candle is a mixture of, candle किसका मिक्सचर है, कैंडल किससे बनाई जाती है? ऑप्शन आपके सामने है, paraffin wax and the stearic acid, bees wax and the stearic acid, और the higher fatty acid and the stearic acid, और the bees wax and the paraffin wax. इनमें से कौन सी कैंडल का मिक्सचर है? तो अभी अभी मैंने बताया कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट, पेट्रोलियम प्रोडक्ट में जो वैक्स निकलता है, जिसको बोलते हैं हम लोग पैराफिन वैक्स, पैराफिन का मोम होता है, पेट्रोलियम मोम होता है, उसी से बनाई जाती है मोमबत्ती, और इसमें मिक्सचर मिलाया जाता है स्टेरिक एसिड का। ठीक है, तो कभी भी अगर जाइएगा कैंडल लाइट डिनर करने तो ये मत सोचिएगा कि बहुत अच्छी चीज़ जल रही है वहाँ पर, मोम जल रहा है, वो भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट। ठीक है, चलो, what are the major pollutants of cigarette smoke? जो लोग स्मोक करते हैं, सिगरेट पीते हैं, ये भी पॉल्यूशन पैदा करते हैं। ठीक है, ये पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा क्रिएट करते हैं, आजकल के जनरेशन बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन क्रिएट कर रही है। तो सिगरेट में मेनली कौन से एलिमेंट पाए जाते हैं? कार्बन मोनोऑक्साइड और द डाइऑक्सिन, कार्बन मोनोऑक्साइड और the nicotine, carbon monoxide and the benzene, dioxin and the benzene, इनमें से कौन सी चीज़ पाई जाती है? चलिए सिगरेट में, तो सिगरेट में पाई जाती है कार्बन मोनोऑक्साइड, एकदम से जहर जहर गैस होती है, जहर गैस है कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, शरीर में ऐसा लगता है कि जहर की प्राप्ति हो गई है, इसीलिए आजकल लोग ज़्यादा जहरीले हो रहे हैं। और निकोटीन पाई जाती है, निकोटीन जो है दिमाग पर असर करती है, दिमाग पर असर करती है, रिलैक्स कर देती है आपकी नर्वस जो सेल्स होती हैं उनको रिलैक्स कर देती है मसल्स को, जिससे बहुत ही बहुत ही अच्छा लगता है इंसान को, और मोनोऑक्साइड के बाद भी अच्छा लगता है, इसीलिए इंसान सिगरेट का पीने का आदी हो जाता है। तो ये आपके क्वेश्चंस रहे आज के, आई होप आपको अच्छे लगे होंगे।
ठीक है, अभी एक दो क्वेश्चन और हैं, ये एसिड, ये आपका जो लिटमस पेपर वाला बाद में करेंगे, लिटमस वाला है, ठीक है। बाकी आपकी जो एनटीपीसी में क्लास चल रही है उसका तो ये अलग चीज़ है, अलग है। इसके अलावा जो टाइमिंग है आप लोगों की नोट कर लीजिएगा, एक बार बता देता हूँ कि टाइमिंग आपकी क्या रहेगी। ये रहेगी आपकी फाइव थर्टी एसएससी की, एसएससी की जो ल्यूसेंट की टाइमिंग है, ल्यूसेंट की जो टाइमिंग रहेगी ये रहेगी फाइव थर्टी डेली। आरआरबी में जो आपका बैच चल रहा है, आरआरबी की जो जीएस है इसका टाइम रहेगा साढ़े छः रहेगा, सिक्स थर्टी। और UP triple S C, UP triple S C PET की जो क्लासें चल रही हैं वो चलेंगी स्टडी लैब पर, और उसका जो टाइमिंग रहेगी वो रहेगी फोर टू फाइव। तो ये आपकी मेरी तीन क्लासें चलेंगी पर डे, साढ़े पाँच, साढ़े छः एंड द चार, ठीक है। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा सेशन, और अपडेट के लिए, पीडीएफ के लिए आप ज्वाइन करिए स्टडी लैब टेलीग्राम चैनल, और इसके साथ साथ में आप ज्वाइन करिए SSC LAB के जो फुल बैचेज हैं अमन सर एंड द बरखा मैम के, उसकी डिटेल सारी यहाँ पे दे रखी है, जिसके साथ साथ में एक नंबर दिया गया है seven six zero double seven four six eight five nine, इस पर आप कॉन्टैक्ट करके पता कर सकते हैं, फुल डिटेल ले सकते हैं। तो मैं एपीएस आप सभी लोगों से इस टाइम अलविदा लेता हूँ। सभी लोगों को गुरु पूर्णिमा की हार्दिक बधाई। मिलते हैं हम लोग फिर से पाँच बजे वाली क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye, take care guys, bye.